जिसे लिखने वाली लुईस में एलकॉट है यहाँ पे शड का मतला होता है फोम यह फिजाग जो कपड़ा धोने के दोरा निकलता है तो यहाँ पे जो पोईटेस है वह बता रहे हैं कि वह एक वाशर वुमन है और वह जब कपड़े धोर ही होती है तो उनकी दिमाग में क्या क्या विचार आते है वही सारी बाते बताए जाती है अब इसे के साथ हम शुरू कता पोयम Queen of my tub I am merely sing मैं अपने tub की रानी हूँ मतलब यहाँ पे जो पोईटेस है वह वाशर वुमन है तो बोलते हैं मैं अपने tub की रानी हूँ मैं गाया करती हूँ while the wide foam raises है जब वह सफेज जग उपर की और उठता है देखा जाता है कि जब हम लोग कपड़े धोते हैं तो कपड़ों के साथ जग हो तो वो भी उपर उठता है तो वहीं बोला जा रहा है कि जब मैं गार यह होती हूं तो जग है सफेज जग वह उपर उठता है and steadily wash and rinse and ring और मैं क्या करती हूँ उसे बहुत ही energetically बहुत ही तागत के साथ उसे धोती हूँ उसे अच्छे तरीके से रगरती हूँ साथी साथ उसमें जितने ही पानी है उन सारी के सारे पानियों को निकालती हूँ and fasten the cloths to dry और मैं उन कपड़ों को फी सुखने के लिए छोड़ देती हूँ then out in the fresh air they swing under the sunny sky और जब मैं उन्हें कपड़ों को सुखने के लिए छोड़ देती हूँ तो ताजी-ताजी हवाई उन पे आती है किसमें जब सूरज बहुत ही ज़़ा आसमान में चमकरा होता है I wish we could wash from our heart and our soul the stains of the weak away अब यहाँ पे पोईटर्स बोलती कि मैं उमीद करती हूँ कि इसी तरीके से हम हमारे दिल और हमारी आत्मा में जितनी भी गंदेगी है जो हर सब्ता हमारे शरीर में आता है तो जिस तरीके से मैं कपड़े को धोती हूँ उसी तरीके से हमारे मन, आत्मा और शरीर से सारी की सारी गंदेगी चली जाए and let water and air by their magic make ourself as pure as they और फिर उसके बार मैं पानी और हवा को उनकी magic करने के लिए अपलाय करूँगी मतलब जिस तरीके से जब हम कपड़े को धोते है और उसे साफ करने में पानी और हवा का बहुत importance रहता है उसी तरीके से यह बोला जा रहा है कि मैं अपने शरीर से वो जितने भी दिल में और आत्मा में जितने में गंदेगी है उसे इस तरीके से साफ करूँ कि जो हवा और पानी है वा अपने वा खुद जिस तरीके से प्योर है वा हमें भी प्योर बना दे then on the earth there would be indeed a glorious washing day तो इस तरीके से इस संसार में एक ऐसा दिनाएगा जब हम लोग एक glorious washing day मनाएंगे मतलब किसी की भी जिन्दिगी में किसी भी तरीकर negativity हमें देखने को नहीं मिलेगी along the path of a useful life we heart is ever bloom और इस जिन्दिगी में इस जिन्दिगी के राष्टे में हम क्या बन जाएंगे एक heart is ease अगर heart is ease के बारें बात करें तो एक European wild flower है जिसका इस्तमाल दबाई बनाने के लिए किया जाता है तो बोला जाता कि अगर हम पूरी तरीकी से positivity से भरे हुए रहेंगे तो हम भी एक heart is ease जैसा फुल बन जाएंगे जो चारो और महकेंगे एक busy mind जब पूरी तरीकी से busy रहता है तो उसके पास समय नहीं रता है उदास होने का या फिर दुखी होने का हमें देखने को भी मिलता है जब कभी भी हम लोग free होते है तो हमारे दिमाग में बहुत तरके negativity आती है इसलिए free mind रखना ही नहीं चाहिए खुद को हमेशा busy रखना चाहिए और हम पूरी तरीके से अगर busy होंगे तो जितनी भी तरके thoughts आते है वह इस तरीके से गाइब हो जाएंगे जिस तरीके से हम लोग जाडू से अपने घर की गंदिगी को गाइब करते है I am glad a task to me is given to labor at day by day और मुझे इस बात के खुशी है कि मुझे एक ऐसा task मिला है जिसे मुझे daily कुछ न कुछ करना पड़ता है for it brings me health and strength and hope and I cheerfully learn to say और मुझे इस चीज़ से बहुँ ज़दा आनन मिलता है मेरा स्वास्त अच्छा रखता है मेरे शरी में तागत आती है और मुझे उमीद होती है कि जिन्दिग में सब कुछ ठीक हो जाएगा और मैं cheerfully सीखती हूँ और कहती हूँ head may be think heart you may feel but hand you shall walk always कि सिर्फ तुम सोचते हो दिल तुम मैसूस करते हो लेकिन मेरे हाथ तुम्हें हमेशा काम करते रहना है तो यहाँ पर Lewis May Alcott simply यहाँ बताना चारी है कि जिस तरीके से हम अपने आपको अगर busy रखते है तो हमें किसी भी तरीके का negativity हम लोगों को देखने को नहीं मिलता है और यह बहुत सा चीज़े इस point में बताई गई है तो हमेशा काम करते है